हेलो फ्रेंड्स, ये जो landscape scenery black and white बनाया गया है, इसे graphite और charcoal pencil दोनों का इस्तेमाल करके बनाया गया है। इसके अलावा भी बहुत ही कम मटेरियल यूज़ किए इसके अंदर, जो मटेरियल यूज़ किए हुए उनका भी मैं पूरा वर्णन करूँगा। सबसे पहले ये जो स्काई बनाने के लिए पेंसिल इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये सिक्स बी graphite pencil है। इस पेंसिल के पाउडर का इस्तेमाल कर रहा हूँ और पाउडर इस्तेमाल करने के लिए कटर का भी इस्तेमाल किया है। आप देख सकते हैं हल्के हल्के हाथ से कटर को रगड़ के इस तरह से पेपर पर डाल सकते हैं। इसके लिए आपको एक्स्ट्रा पाउडर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद में एक cotton का ब्रश लेते हैं। ये रुई का ब्रश बनाया हुआ है और ये बहुत ही इजी तरीके से बनाया। जब इस रुई के ब्रश को आप इस तरह से बेल्डिंग के लिए इस्तेमाल करें तो काफ़ी हल्के हाथ से बहुत ही हल्का प्रेशर देना है और एक नहीं तो बार बार इसमें लेयर बनाते रहिए, बार बार आप इसको रगड़ते रहिए जब तक कि आपका मनपसंद लुक ना आ जाए। लेकिन प्रेशर नहीं देना। जल्दी लुक लाने के लिए अगर आप प्रेशर देंगे तो दाग धब्बे पड़ जाएंगे। दाग धब्बे इसमें नहीं चाहिए, स्काई का रंग चाहिए, ब्लैक एंड वाइट स्काई बनाना, इसलिए हल्का प्रेशर देना चाहिए। बहुत ही हल्का प्रेशर देने के बाद में आपको इस तरह से लुक आएगा। थोड़ी जगह छोड़िए उसके लिए जहाँ पर आप वाइट वाइट बादल यानी क्लाउड बनाना चाहते हैं, तो आप देख सकते हैं मैंने कैसे जगह छोड़ी हुई है। और भी अच्छे से गहरा करने के लिए आप एक बार नहीं दोबारा पाउडर का इस्तेमाल करें, लेकिन प्रेशर नहीं देना। और भी अच्छे से blending करने के लिए आप सिर्फ रुई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्के हल्के हाथ से आप रुई को इस तरह से रगड़ेंगे तो काफ़ी बेहतरीन तरीके से blending हो जाएगा। ये तरीका आप हर एक drawing में बना सकते हैं, नहीं कि सिर्फ इस स्काई के लिए नहीं, और भी कई drawing में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ध्यान सिर्फ इतना देना है कि इसमें प्रेशर नहीं देना है, भले एक बार नहीं दस बार आपको इस तरह से रगड़ना पड़ जाए। इसके बाद में एक eraser लेते हैं और बादल को बनाने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। बादलों के किनारे वाले हिस्से को थोड़ा थोड़ा राउंड राउंड में करके इसको साफ़ करेंगे और सफ़ेदी लाएंगे। सफ़ेदी लाने के लिए eraser का इस्तेमाल काफ़ी बेटर है। इन बादलों के किनारे वाले हिस्से को थोड़ा साफ़ करने के साथ साथ ये भी ध्यान देंगे कि कुछ कुछ जगह ऐसी भी छोड़नी है जहाँ पे हल्का डार्क लगना चाहिए ताकि बादलों का शेप आ सके। बीच में नीचे की साइड में थोड़ा आप देखेंगे तो मैंने blending करके जगह छोड़ी है और किनारे या थोड़ी थोड़ी दूर में इसको मैं साफ़ करता हुआ इसको drawing को बना रहा हूँ। drawing में बादल को बनाने के लिए और भी कई तरीके हो सकते हैं, लेकिन मुझे ये eraser का इस्तेमाल करना और ये cotton का इस्तेमाल करना काफ़ी बेटर लगता है। ये दोनों काफ़ी बहुत ही आसानी से मिलने वाली चीज़ें हैं और इनको काफ़ी अच्छे तरीके से यूज़ किया जा सकता है।
उसके बाद मैं एक सिक्स भी पेंसिल लेता हूँ और इसका इस्तेमाल मैं बहुत सारी झाड़ियाँ यानी bushes बनाने के लिए कर रहा हूँ। bushes और झाड़ियाँ बनाने का तरीका काफ़ी आसान है। आप ऊपर नीचे दाएँ बाएँ हल्के फुल्के दो दो एम एम के डिस्टेंस और दो दो एम एम को रगड़ करके आप इस तरह से बहुत ही बेहतरीन तरीके से झाड़ियाँ बना सकते हैं। झाड़ियाँ बनाने के लिए मैंने बहुत सारे वीडियोज़ पहले भी बना रखे हैं, लेकिन इसमें भी मैं तरीका बहुत ही सरल और वही तरीका अपना रहा हूँ। आप देख सकते हैं काफ़ी सुंदर तरीके से सिर्फ मैं पेंसिल बहुत ही आसानी से चला रहा हूँ, दाएं बाएं ऊपर नीचे और कहीं कहीं राउंड और कहीं कहीं थोड़ी सी जगह छोड़ते हुए इस drawing को कर रहा हूँ। साथ ही हल्का सा रियलिटी लाने के लिए मैं बहुत ही हल्के तरीके से थोड़ा सा blending ज़रूर करता हूँ। उसके बाद मैं एक मीडियम charcoal pencil लेते हैं और पुरानी एक झोपड़ी या पुराना घर बनाएंगे। इसके लिए पहले आप बाउंड्री लाइन को आसानी से बना सकते हैं और इसके जो ऊपरी छत है और उस ऊपरी छत को थोड़ा-थोड़ा डिस्टेंस छोड़कर आप इस तरह से पेंसिल को रगड़ के पुराने स्टाइल वाले या पुरानी छत या पुराने घर वाले इस तरह से छत बना सकते हैं। जब भी आप ओल्ड होम या ओल्ड झोपड़ी बनाते हैं तो उसमें अलाइनमेंट मत रखिए या स्केल आदि वगैरह इस्तेमाल मत कीजिए, क्योंकि इसमें अलाइनमेंट नहीं रहेगा तभी ये पुरानी झोपड़ी लगेगी। यहाँ पे सॉफ्ट charcoal pencil का इस्तेमाल किया दरवाजे के शेडो दिखाने के लिए और ऊपरी हिस्से के छत और जहाँ जहाँ शेडो यानी प्रतिबिंब दिखाना उसको गहरा काला ब्लैक करने के लिए charcoal pencil सॉफ्ट pencil का इस्तेमाल किया हूँ। और ये सॉफ्ट पेंसिल का इस्तेमाल करते ही इस झोपड़ी में काफ़ी बेहतरीन लुक आता है। यहाँ पे देखिए एक बहुत ही खूबसूरत आइटम है, बहुत ही उपयोगी आइटम है। ये है इंकलेस पेन का टिप, आगे की नोक का इस्तेमाल कर रहा हूँ और इसका लुक ये तब आएगा जब मैं इसमें charcoal pencil रगड़ करता हूँ। खिड़की की लाइनें आप दिख रहे हैं तो ये इसके इंकलेस पेन से लुक आ जाता है। ये इंकलेस पेन का इस्तेमाल मैं यहाँ पर खड़ी सफ़ेद झाड़ियाँ दिखाने के लिए या दर्शाने के लिए, drawing करने के लिए भी इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये बेटर आइडिया मैंने कई drawing में इस आइटम का इस्तेमाल किया है, इस साधन का इस्तेमाल किया है। और आपके पास में कोई अन्य आइटम या अन्य साधन है तो कर सकते हैं, लेकिन इसकी ज़रूरत इतनी है कि जब आप पेंसिल इसके ऊपर रगड़ेंगे तब इसका निखार आएगा। इसके पहले charcoal pencil का इस्तेमाल करके एक पेड़ बना देते हैं और इस पेड़ में बिना पत्ते वाला पेड़ है तो इसकी जो डालियाँ है वो नीचे से ऊपर की ओर स्लाइड करते हुए पेंसिल को चलाकर इसको बनाया जा सकते हैं। आप देख सकते हैं जब मैं ऊपर की ओर बढ़ता हूँ तो हल्का सा कहीं कहीं राउंड घुमा देता हूँ और तिकोने हिस्से को ऊपरी हिस्से में जाकर तिकोने हिस्से को छोड़ देता हूँ, ताकि ये इस तरह से सूखे पेड़ वाली डालियाँ या सूखा पेड़ आसानी से drawing हो जाता है। आप देख सकते हैं। उसके बाद में charcoal सॉफ्ट pencil लेते हैं और इसका इस्तेमाल भी बहुत सारी झाड़ियाँ बनाने में करेंगे। पीछे की साइड में जो झाड़ियाँ बनाई थी वो graphite pencil से बनाई थी, क्योंकि उसको थोड़ा दूर से दिखने वाली झाड़ियाँ का लुक देना था और ये थोड़ा नज़दीक में दिखने वाली झाड़ियाँ, बहुत सारी घनी झाड़ियाँ जिसमें ब्लैकनेस चाहिए था, इसलिए इसमें charcoal pencil का इस्तेमाल किया गया है। वही तरीका है, दाएँ बाएँ ऊपर नीचे आड़े तेरे आप दो दो एम एम और कुछ कुछ दूरी पर छोड़ कर इस पेंसिल को चला सकते हैं। और जैसे जैसे आप इस पेंसिल को चला रहे हैं तो आप देख सकते हैं कि हल्का हल्का वाइटनेस और कहीं कहीं ब्लैकनेस नज़र आ रहा है। मैं ज़्यादा प्रेशर नहीं दे रहा हूँ, मीडियम प्रेशर देते हुए इन झाड़ियों को ड्रॉ कर रहा हूँ। ये तरीका बहुत ही अच्छा तरीका है। इसके लिए मैंने और भी कई वीडियो बनाए, आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। उसके बाद में charcoal pencil लेते हैं और उसके पाउडर को वही तरीका जो इस इसका बनाने के लिए था, एक कटर के द्वारा इसके पाउडर को इन झाड़ियों के नीचे हिस्से में थोड़ा सा डाल देते हैं ताकि झाड़ियाँ जो खड़ी झाड़ियाँ है उनका लुक आ सके। इसके लिए cotton का इस्तेमाल करते हैं और हल्का हल्का नीचे ऊपर से नीचे की ओर उतरते हुए उसको थोड़ा थोड़ा ब्लेंड करेंगे, थोड़ा थोड़ा सा डार्क होता रहेगा। फिर charcoal pencil को थोड़ा सा तिरछा करेंगे और थोड़ा सा प्रेशर देते हुए ऊपर से नीचे की ओर उतरना है ताकि खड़ी झाड़ियाँ, सफ़ेद कलर की खड़ी झाड़ियाँ जो इस water lake के ऊपर बनाने की कोशिश कर रहा हूँ और इन झाड़ियों के नीचे की साइड में बनाने की कोशिश उनका लुक आ सके। क्योंकि पहले अपन ने यहाँ पे इंकलेस पेन का इस्तेमाल किया था, अब उस इसको निखार लाने के लिए अब charcoal pencil का इस्तेमाल करके उसमें निखार लाया जा रहा है। आप देख सकते हैं खड़ी झाड़ियाँ जो वाइट कलर की थोड़ी थोड़ी नज़र आ रही है, ये इस landscape में काफ़ी बेटर लग रही है। उसके बाद में कोने की तरफ यानी water lake के ऊपर यानी सामने फ्रंट की ओर भी खड़ी झाड़ियाँ बनानी है, लंबी झाड़ियाँ, उसके लिए भी मैं inkless पेन का इस्तेमाल किया हूँ। और इस water lake के किनारे को और अच्छे से बनाने के लिए एक स्केल का इस्तेमाल किया और फिर मैंने सिक्स बी पेन लिया और उसके पाउडर को डाल रहा हूँ water lake बनाने के लिए। और जब अच्छे से पाउडर आप इस तरह से डाल देते हैं तब एक cotton लेते हैं और उसका हल्का हल्का ऊपर से नीचे की ओर स्लाइड करके, क्योंकि ऊपर के जो झाड़ियाँ आदि या घर हो वगैरह बनाया है उसका प्रतिबिंब नज़र आना चाहिए। जब प्रतिबिंब नज़र आएगा तभी water lake नज़र आएगा, क्योंकि पानी के कलर को अगर दर्शाना है तो ऊपरी हिस्से के छाया और प्रतिबिंब को ही ड्रॉ कर सकते हैं। ऊपरी हिस्से वाली जो भी चीज़ें बनाई है उनका शेडो यानी प्रतिबिंब अच्छे से इस तरह से ब्लेंड करके बना देते हैं। तब water lake को पूरा करने के लिए आप दाएं बाएं हल्के हाथ से ब्रश को चला करके इस water lake को रूप दिया जा सकता है। पानी का हिस्सा बनाने या किसी झील का हिस्सा बनाने का ये बेटर तरीका है। रुई लेकर हल्का हल्का, बहुत ही हल्का हल्का प्रेशर थोड़ा सा देना है और फिर लास्ट और नहीं अंतिम रूप से इसको ब्लेंड कर दीजिए।
या मुख्य जो ड्रॉ किया है ऊपर, ये एक घर है और पेड़ है, तो उसकी जो छाया बनानी है उसको भी हल्का फुल्का छाया बना देते हैं। इसके लिए जो पेंसिल इस्तेमाल कर रहा हूँ वो सिक्स बी पेंसिल है और साथ ही मैं cotton का इस्तेमाल करूँगा। और cotton और सिक्स बी का पेंसिल इस तरह से करना है कि हल्का स्लाइड करता हुआ है, पूरा घसीटते हुए पेंसिल को चला सकते हैं। और cotton का जब इस्तेमाल करते हैं तो भी हल्का सा घसीटते हुए उसकी cotton की जो बाल अगर फाएँ वगैरह उनको थोड़ा घसीट कर चलना चाहिए ताकि ये एक छाया के रूप में, पानी की छाया के रूप में नज़र आए। फिर कोने की तरफ आप जो inkless पेन का इस्तेमाल किए हैं उसके ऊपर मैं सॉफ्ट charcoal pencil से झाड़ियाँ दर्शाने के लिए सॉफ्ट चारकोल से थोड़ा सा प्रेशर देते हुए इस inkless पेन वाली टिप का निखार लाया जा सके और एक झाड़ियों का रूप दे सके। ये कोने वाली झाड़ियाँ इस वाटर लॉक के, water lake के फ्रंट की तरफ खड़ी झाड़ियाँ बनाने का ये बहुत ही अच्छा तरीका है। पेंसिल को ज़्यादा आगे से तीखा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप थोड़ा सा तिरछा करके पेंसिल को दो एम एम हिस्से को टच करके स्लाइड करके चलाना है ताकि पेंसिल का अधिक से अधिक हिस्सा पेपर पर रगड़ खाता रहे और जो पेन से पेन जो inkless पेन है उसका टिप का जो प्रेशर है उसका नज़र आ सके। उसके बाद में यहाँ पर कुछ उड़ते हुए पक्षी बना देते हैं। इसके लिए भी charcoal pencil का इस्तेमाल कर देते हैं। इसमें मेजरमेंट नहीं लिया है, ये अंदाज से बना रहे हैं। और नीचे water lake में भी हल्का फुल्का पक्षी का जो छाया है उसको भी बना देते हैं ताकि इस water lake को अंतिम रूप दिया जा सके। आप एक दो या तीन बना सकते हैं अपने मनपसंद से। आप चाहे तो ब्लैक पक्षी की जगह वाइट भी बना सकते हैं। इसके लिए आप eraser या वाइटनेस का भी प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पर मैं सिर्फ पेंसिल से ब्लैक पक्षी ही बना रहा हूँ। तो उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया होगा। ना पसंद आया हो तो कमेंट करके बताएं कि क्यों नहीं पसंद आया। वीडियो देखा इसलिए धन्यवाद।